गुड इवनिंग स्टूडेंट्स हमने पहली वीडियो में विगोत्स्की के इंट्रोडक्शन के बारे में पढ़ा था कि जो विगोत्स्की थे वो एक सोशल कल्चरल डेवलपमेंट की बात की है उन्होंने अपनी थ्योरी में कि वो एक रशियन साइकोलॉजिस्ट थे। अब हमारा जो नेक्स्ट उनका जो नेक्स्ट टॉपिक है विगोत्स्की ने general genetic law of culture development की बात की है। इसमें उन्होंने बात, इस बात की पुष्टि की है, फ्रेम दिया है कि is the key of higher behaviour, कि जो उच्च व्यवहार है वो क्या है, उच्च व्यवहार की कुंजी है। ठीक है, सभी उच्च मानसिक कार्य जो होते हैं वो बाल विकास के दौरान अपनी उपस्थिति बनाते हैं। कहने का मतलब यह है कि जितना भी बच्चे का बाल विकास होता है वो यानी कि दो या तीन ईयर से शुरू, वैसे तो बाय बर्थ हो जाता है शुरू, बट वो जो डेवलपमेंट शुरू होती है वो दो तीन से शुरू होती है और बारह साल तक वो डेवलप हो जाता है। और वो धीरे धीरे क्या होता है, जब उसका बाल विकास होना शुरू हो जाता है तो वो समाज के कांटेक्ट में आता है। ठीक है, फिर पहले क्या होता है, फिर यानी कि समाज के सोशल के कांटेक्ट में आता है, फिर वो एक लोगों से मिलता है, दूसरे लोगों से मिलता है। मिलने के बाद उसकी जो बुद्धि में विकास होता है धीरे धीरे, और उस पर क्या होता है, उसमें बच्चे के बाल विकास में जो बाल विकास में उसकी सहायता करता है, नॉलेज जो है उसके बाल विकास में उसकी सहायता करता है। पहला समूह, फिर क्या होता है, वो पहले सामूहिक गतिविधि के रूप में आता है, फिर सामाजिक गतिविधि के रूप में आता है, फिर व्यक्तिगत गतिविधि के रूप में बच्चा समाज के सामने आता है। तो उसमें क्या होता है, बच्चे की जो सोच है वह आंतरिक गुणों के रूप में कार्य करती है। उच्च मनोवैज्ञानिक कार्य पहले बाहरी समाज के रूप में शामिल होते हैं। जो उसका पहला मनोवैज्ञानिक होता है, कार्य होता है, वो बाहरी समाज के रूप में शामिल होता है। और ये चीज़ें जो होती हैं वो लोगों के मनोवैज्ञानिक स्वभाव में ही होती हैं। विगोत्स्की ने बाल विकास में ये चीज़ को विचारा था कि पहले बच्चे में लर्निंग होती है, फिर उसमें डेवलपमेंट आती है। ठीक है बेटा, फॉर एग्जांपल मैं आपको देती हूँ कि पहले मान लो कि जो बच्चा पहले जो भाषा होती है वो अपने घर से सीखता है, चाहे वो हिंदी है, पंजाबी है, उर्दू है, बंगाली है, ये कोई उसको नहीं सिखाता, क्योंकि हम जो घर में आपस में बात करते हैं वो बच्चा उस चीज़ को देखता है, सुनता है और वो ही वो चीज़ को ग्रहण करता है। फिर अपने परिवार से सीखता है, फिर फिर वो जैसे कि मान लो वो समाज के संपर्क में आता है तो धीरे धीरे उसकी जो भाषा है, उसके शब्दों में बढ़ावा होता है, उनके शब्दों के ज्ञान में बढ़ावा होता है। और जो वो शब्द होते हैं वो धीरे धीरे जैसे कि मान लो कि कक्षा में, फ़र्स्ट कक्षा में बच्चों को क ख ग सिखाया जाता है, फिर उसके बाद मात्राओं का ज्ञान दिया जाता है। तो ऐसे स्टेप बाय स्टेप करते करते बच्चा धीरे धीरे अपनी पूरी भाषा का ज्ञान प्राप्त कर लेता है और उसके शब्दों में, उसकी भाषा में विकास होता है। ठीक है बेटा, ये तो थे general genetic law of culture development. Next जो हमारा है ZPD Vygotsky कहते हैं my biggest contribution is the zone of proximal development. अब ZPD की बात हम पहले भी कर चुके हैं। ZPD क्या है? ZPD एक दायरा है जिस जिस दायरे में रह के बच्चा अपनी दायरा होता है ना, जितने में उसको जितनी मान लो कि उसको जितनी सोच है, उसकी समझ है, बिना किसी हेल्प लिए, वो वो एक दायरा है जिसमें वो बिना किसी हेल्प के अपने आप कार्य करता है। ठीक है बेटा, वो बिना किसी हेल्प के अपने आप कार्य करता है और उसमें ZPD आती है। ये एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिसमें बच्चा हेल्प के द्वारा कार्य नहीं करता, खुद ये कार्य करता है। ठीक है, स्कैफोल्डिंग की बात की थी, उसमें क्या करता है, वो एक ऐसा दायरा होता है जहाँ बच्चे को हेल्प दी जाती है। वो जो हेल्प होती है वो टेम्परेरी होती है एक तरह की। ठीक है, वो टेम्परेरी इसलिए होती है कि बच्चे को डिपेंडेंट नहीं किया जा सकता कि चौबीस घंटे हम अपने अपने डिपेंडेंट, हाँ उसको सिखाया, जब तक वो सीख रहा है तो उसको हेल्प दी जाती है, वो सीख लेता है तो then उसके बाद उसको छोड़ दिया जाता है। ठीक है बेटा, इसकी जो एक डेफिनेशन है, ZPD is the difference between what a learner can do without help and with help. कि जो लर्नर है, बालक बिना सहायता से क्या कर सकता है और वह मदद से क्या कर सकता है। बिना सहायता से विदाउट हेल्प की बात की जाए तो वो बिना मदद से खुद अपना कार्य पूर्ण रूप से कर सकता है, क्योंकि वो उसको आता है। ठीक है, मदद से क्या होगा, पहले वो सीखेगा धीरे धीरे, जब सीखने के बाद वो उस कार्य को भी वो अपने आप करेगा स्वतंत्र रूप से। ठीक है बेटा, फॉर एग्जांपल देती हूँ आपको, जैसे कि अब टेबल्स की बात की जाए, जैसे कि हमको पिक्चर्स में दिखाया है कि अगर एक से पाँच तक के टेबल्स की बात की जाए तो बच्चा बिना किसी हेल्प के, बिना किसी मदद से आसानी से बोल लेता है। ठीक है, लेकिन उसको अगर छः से दस तक के टेबल्स की बात की जाए, वो किसी, वो उसको नहीं आते हैं, तो वो उसको किसी की हेल्प के साथ सीखने पड़ते हैं। ठीक है, इसके बीच के जो, बीच का जो क्षेत्र होता है वो ZPD कहलाता है। ठीक है बेटा, मैं आपको एक डायग्राम के माध्यम से समझाती हूँ कि जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट क्या होता है। अगर हम सर्कल में आप डार्क सर्कल देखोगे, लर्नर कैन do unaided aided की बात करें तो इसमें क्या है, जो बच्चा है बिना किसी मदद के काम करता है, यानी कि व्हाट आई कैन डू, कि वो बच्चा बिना किसी मदद के काम करता है। लेकिन अगर हम सेकंड सर्कल की बात करें कि learner can do with guidance, अब सेकंड सर्कल में स्कैफोल्डिंग आ गई ना, स्कैफोल्डिंग में आए कि क्या होता है कि जो बच्चा है, लर्नर है, कि वो गाइडनेस से उस चीज़ को सीखेगा कि what I can do with help, कि वहाँ पे उसको किसी की मदद की ज़रूरत होगी, ठीक है। देन थर्ड सर्कल में लर्नर कैन नॉट डू, कि इसमें क्या होता है कि जो लर्नर है कांट डू, कि कुछ काम ऐसे होते हैं जो हम बड़ों की मदद के बिना नहीं कर सकते। पहले उसने क्या किया, जो ऐसे कार्य हैं जो वो खुद अपनी अपनी सोच समझ से, खुद अपने दिमाग से वो आसानी से कर लेता है। दूसरे में उसको एक गाइडेंस की ज़रूरत होती है, गाइड करने के बाद वो उस चीज़ को सीख लेता है और ग्रहण करता है और कर लेता है। थर्ड में क्या होता है कि उसको कुछ काम ऐसे होते हैं जिसमें उनको किसी ना बड़ों की मदद लेनी ही पड़ती है, ठीक है। इसके जो फाउंडर थे वो कौन थे, विगोत्स्की थे, ठीक है। उन्होंने कहा था कि बच्चा का अगर सोशल डेवलपमेंट, जो बच्चे का सोशल डेवलपमेंट होता है वो समाज के साथ ही होता है, ठीक है। सोशल डेवलपमेंट जो होता है वो समाज के साथ ही होता है, और सोशल डेवलपमेंट होता है तो कॉग्निटिव होती है, यानी कि उनके क्षेत्र में विकास धीरे धीरे बढ़ जाता है। वही बात आ जाएगी। फॉर एग्जांपल टेबल की बात लेते हैं, जो फाइव का उसको फर्स्ट टू फाइव आते हैं, सिक्स टू टेन वो समाज की मदद से सीखने पड़ेंगे, ठीक है। अब समाज में चाहे उसके पेरेंट्स हो, टीचर्स हो, ब्रदर हो, सिस्टर हो, वो उनकी मदद से उस चीज़ को सीखेगा, ठीक है बेटा। ये ये था इस, ये थे इसके जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट के बारे में था। अब इसकी करेक्टरिस्टिक की बात करते हैं, इसकी जो विशेषताएं हैं वो क्या हैं। ZPD में का जो संबंध है मनोवैज्ञानिक कार्यों की श्रृंखला से होता है। ZPD का जो संबंध है मनोवैज्ञानिक कार्यों की श्रृंखला से होता है, और ZPD का संबंध उन कार्यों से होता है जिनमें बालक बिना किसी हेल्प के मास्टरी कर लेते हैं। उन्हें बिना किसी हेल्प, कई बार ऐसा होता है ना कि अब डांस की बात लेते हैं इसमें, बच्चा आता है ना, जब आपने डांस इंडिया डांस देखा होगा तो उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि कई बच्चे ऐसे बोलते हैं, मैं बचपन से सीख रहा हूँ जी, मैंने ऐसे किया वैसे किया, काफ़ी स्ट्रगल के बाद वो खुद सीखता है बिना किसी ट्रेनिंग के, ठीक है। वो वहाँ तक आया, सिलेक्शन हुई, फिर क्या होता है कि उसको किसी की ज़रूरत पड़ती है, फिर स्कैफोल्डिंग होती है वहाँ पे कि वहाँ पे बच्चों डांस ट्रेनर के द्वारा उसको सिखाया जाता है। फिर वो फुल ट्रेंड हो जाता तो उसको बाद में छोड़ दिया जाता है। जीत गए तो वो ट्रेनर बन गए, वो खुद भी ट्रेनर बन गए। तो वही बात आती है इसमें कि दूसरी ओर जिन कार्यों को विद्यार्थी सहायता प्रदान करने में ठीक प्रकार से जब प्रबंध कर लेता है, वही बात आती है कि बाद में क्या होता है, जो डांसर है वो खुद ही ट्रेनर बन गया क्योंकि उसने वो चीज़ अच्छी तरह से सीख ली है। अब कोचिंग की बात करें कि ऐसी कई वस्तुएँ और क्रियाएँ होती हैं जिन्हें संपन्न करते हुए औरों को बालक अपने चारों ओर पर्यावरण में देखते हैं और किसी प्रकार की सहायता उनकी मदद तक नहीं करने देती। तो इन दो सीमाओं में अंतर होता है, दोनों जिसको क्या कहते हैं, ZPD, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे हम, ZPD। कॉग्निटिव डेवलपमेंट, संज्ञानात्मक विकास की अगर हम बात करें तो विगोत्स्की का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत ये कहता है कि संज्ञानात्मक विकास में अधिकतम विकास के लिए दूसरे व्यक्तियों के साथ अंतर्क्रिया की आवश्यकता होती है कि हमें दूसरे अकेले रह के वो बात नहीं होती। जैसे पियाजे की थ्योरी में वो बोलते हैं वो अकेले, यानी कि उनको टास्क दे दिया और वो खुद करे, नहीं, यहाँ वो कहते हैं कि हमें दूसरों की हेल्प लेनी ही पड़ती है। नेक्स्ट जो है विकास की प्रक्रिया, development of process. Development of process की अगर हम बात करें कि ZPD उन क्रियाओं की श्रृंखला होती है जिन्हें कोई स्वतंत्र रूप से संपन्न नहीं कर सकता, लेकिन अधिक योग्य व्यक्ति की सहायता से वो पूरा कर सकता है। अब यहाँ पे एम के ओ की बात आ गई कि मोस्ट नॉलेजेबल अदर्स की ज़रूरत पड़ती पड़ती है, ठीक है। वही बात नहीं, जैसे साइकिल चलाने के लिए हम अगर स्टार्टिंग करते हैं किसी चीज़ के, कुकिंग की बात करते हैं, हम बोलने जाओ किचन में खाना बनाओ, तो ऐसा नहीं, बिना किसी मदद से, ठीक है, सजेशन से वो चीज़ को हम आसानी से, यानी कि बिना किसी सजेशन से वो काम हम आसानी से कर सकते हैं। पर अगर हमें कोई सजेशन ही नहीं मिलेगा, हमें वो काम थमा दिया जाएगा तो वो हम खुद नहीं कर सकते, अकेले नहीं कर सकते, ठीक है। इसमें क्या होती है, एम के ओ क्वालिफाइड योग्य व्यक्तियों की सहायता हमें लेनी ही पड़ती है, ठीक है बेटा।
फिर जो ZPD है वह डेवलपमेंट ऑफ न्यू स्किल यानी कि नए कौशलों का विकास करता है कि जितना उसके मान लो उसको ZPD जितना आता है वहाँ तक नहीं, फिर वो स्कैफोल्डिंग के द्वारा एम के ओ के द्वारा उन चीज़ों को मोर नॉलेजेबल अदर्स के द्वारा अपने नए कौशलों को अर्जित करने का कारण में परिवर्तन करता है। विगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार बालक किसी अधिक अनुभवी व्यक्ति के निर्देशन या मार्गदर्शन से अधिक कार्य कर सकते हैं। ठीक है बेटा, ये तो थे हमारे, ये तो ये था हमारा जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। ठीक है बेटा, नेक्स्ट वीडियो में हम इसका नेक्स्ट टॉपिक करेंगे। थैंक यू बच्चा, हैव अ नाइस डे।